सबको मेरा नमस्कार कल तक दिल्ली में 36 केस थे कोरोना के आज 3 और बढ़ गए हैं आज 49 केस हैं कोरोना के जिसमें 49 में से 29 केस वो हैं जो बाहर से आए हुए यात्री जिनको कॉरेंटाइन रखा गया था वो समय समय पे उनकी टेस्टिंग हो रही है तो उन में से जो केस निकले हैं और 10 केस ऐसे हैं जो उनकी वज़े से आगे लोग संक्रमित हुए हैं वहाँ पे लोग लोकल लेवल पे जो ट्रांसमेशन होई लोकल लोगों में फैला है लेकिन एक प्रशन उठता है कि अभी स्थिती नियंतर्ण में हैं एक दिन में 3-4 केस बढ़ते हैं मोटे-मोटे तौर पे कुछ एक दिन बीच में ऐसे भी आए जब एक भी केस नहीं बढ़ा लेकिन जो दूसरे देशों की स्थिती है यहां तक कि अमरीका में भी बहुत बुरा हाल है इस टाइम इंग्लेंड में भी यूके में भी बहुत बुरा हाल है इस टाइम अगर स्थिती बहुत ज़ादा बढ़ जाती है कोरोना के केस आने बहुत बढ़ जाते हैं तो क्या हम उसके लिए तैयार हैं इसकी तैयारी करने के लिए मैंने एक डॉक्टर्स की टीम बनाई थी पांच डॉक्टर्स की टीम डॉक्टर सरीन जो की I.L.B.S के हेड हैं उनके अध्यक्ष्टा में उन डॉक्टर्स की टीम ने बहुत शांदार काम किया है उन्होंने कल अपनी रिपोर्ट दी है हमें क्या-k Pvd करनी इसको उन्होंने तीन स्टेजे इस में बंटा आ pronoun है एक है कि अगर डेली कि सौ तक के इस कोरोना के आते हैं हर रो तस सो नएडे केस अगर सो से कम सौ नएडे केस कोरोना के आते हैं तो हमें क्या 2021 करनी है दूसरी स्टेज अगर पांसो तक केस बढ़ जाते हैं रोज पांसो रोज केस आना शुरू हो जाते हैं तो हमें क्या तेयारियां करनी है और तीसरा की अगर एक हजार केस रोज आना चालू हो जाते हैं के positive रोज एक हजार patient Corona के आनचाल हो जाते हैं तो हमें क्या तैयरिया करनी है अब ही सौ तक केस अगर कोरोना के डेली आते हैं जैसे अभी मैंने बताया कि किसी दिन तीन आ रहे हैं किसी दिन चार आ रहे हैं अगर ये बढ़के सौ परड़े भी हो जाते हैं तो आज हमारे पास जो विवस्था है आज हम जिस थिती में हैं वो काफी है इसको हमने चार-पांच चीजों में देखा है कि हमारे पास आईसोलेशन बेड्स की कितनी जुरूरत पड़ेगी अगर सौ केस होते हैं तो आईसोलेशन बेड्स की कितनी जुरूरत पड़ेगी पांसो होते हैं तो आईसोलेशन बेड्स की कितनी जुरूरत पड़ेगी हजार होते हैं तो आईसोलेशन बेड्स की कितनी जुरूरत पड़ेगी हर स्टेज पे कितने कितने आईसी बेड्स की जूरूट पड़ेगी कितने टेस्टिंग क्षमता की जूरूट पड़ेगी कितने टेस्ट करने पड़ सकते हैं अगर सौ बेड सौ पेशेंट डेली आ रहे हैं तो मोटे-मोटे तौर पे हमें उन दिनों में कितने ट अबोलेंसे हाजार में कितने अम्बूलेंसे कितने डॉक्तर्ज नर्से की जूर्स पड़ेगे वो डॉक्तर्ज नर्से कैसे आएंगे कहां रहेंगे इस सब की बहुत डीटेल्ड प्लैनिंग इन सब ने इस डॉक्टर्स की टीम ने की है तो सौ केस तक जैसा मैंने बताया कि अभी फिलहाल हमारी तैयारी है सौ से जैसी बढ़ते हैं तो इन्होंने प्लैनिंग करके दिया कि हमें सौ से बढ़ने पर इन इन अस्पतालों के अंदर और तैयारिया करनी है ये प्राइवेट अस्पताल को हमें इंक्लूड करना है ये ये एंबुलेंसे यहां यहां से आएंगी ये ये वेंटिलेटर यहा पूरी तुभे तैयारी है 500 पर बढ़ने हहां भेहिजने में पूरी थियारी तैयारी 6hr योजो कमियां नाजर आ प जयाएं कि अब ॉन about यह हम गयां नजार ले ने अगर शारी दोर कर रहे और इन एपेजसाब से 1000 चाहर पेशन्ट पर डे अगर बढ़ जाते हैं दिल्य के अंदर 1000 पेशन्ट पर डे तो उसकी सारी तैयारी अभी हम करके चल रहे है उस स्टेज की भी हम तैयारी करके चल रहे है भगवान करें ऐसी स्थीन ना आए मुझे उम्मीद नहीं आनी चाहिए on जो हम sth बढ़ेगा नहीं लेकिन अगर बढ़ता है तो हमें तयार तो रहना चाहिए ना तो उसके हम लोगों ने पूरी तयारी किये दूसरा है जो बहुत गरीब तपका है सबसे गरीब तपका जैसे मैंने बताया कि एक तरफ तो राशन दे रहे हैं लोगों को लेकिन जिन लोगों को जिन लोगों को राशन कार्ड भी नहीं है जिन लोगों को खाने को नहीं है गर में बिलकुल अब चूला जलना बंद हो गया है ऐसे लोगों को सरकार खाना बना के खिला रही है तो अभी तक हम लोग डेली 20,000 लोगों को अपने रहन बसेरों में खाना खिला रहे थे हमारे 224 रहन बसेरे चल रहे थे अभी तक लेकिन हमने देखा वो बहुत कम पढ़ते जा रहे थे डेली संखया बहुत बढ़ती जा रही है 224 रहन बसेरे भी कम पढ़ रहे थे और कई जगे से खबर आ रही थी कि यहां भी लोग भुक है हैं यहां भी लोग जाने की कोशिश कर रहे हैं मैं वीडियो भी देख रहा था सोशल मीडिया के उपर जो लोग बता रहे थे कि जी हम भूक हैं यहां पर खाना नहीं है तो इसको हमने बहुत बड़े स्थर के उपर आज से हम बढ़ा रहे हैं हमने 325 स्कूलों के अंदर आज से लंच और डिनर देने का इंतिजाम किया है 325 हर स्कूल में कम से कम 500-500 लोगों के खाने का इंतिजाम दोनों टाइम 500-500 लोगों के खाने का इंतिजाम किया है जो existing रहन बसेरे थे उन रहन बसेरों के अंदर भी हमने खाना बढ़ाया है तो आज से, अब कल तक हम 20,000 लोगों को डेली खाना खिला रहे थे, आज से ये संख्या बढ़के लगबग 2,00, 10 गुना आज से बढ़ा रहे हैं, 2,00, लोगों को डेली हम खाना खिलाया करेंगे, और ये संख्या कल से बढ़के दबल हो जाएगी, कल से हम 4,00, लोगों को डे मैंने अपने सभी MLA's को बूला है, कि सभी MLA's की जिम्मेदारी है कि अपने अपने विधानसभा क्षितरों के अंदर वो समाज के साथ मिलके एंशूर करें, सरकार तो अपनी वियवस्था करी रही है, समाज को जैसे मैंने बार-बार कहा समाज को भी सामने आना पड़ेगा, स टृँये अभी आशा ना के मिलगे और क्यार्य हृद्ट सब्साइब कर रहा थेह 출aj yeni architect मेडिया के लोग धी वहां पेंड जेख बहुत अच्छा सारी समाजिक और धार्मिक संस्थाएं साथ आई हैं इसकौन वाले बहुत मदद कर रहे हैं राधा स्वामी वाले बहुत मदद कर रहे हैं गुर्दवारे वाले बहुत मदद कर रहे हैं वो सरकार की भी मदद कर रहे हैं और खुद भी काफी चला रहे हैं और भी मैं किसी का अ आसे सब्हुत कि जिम्यदारी हैं वह सब हमारे हैं। वो जारखंड के हो सकते हैं चाहिए बिहार के हो सकते हैं चाहिए यूपी के हो सकते हैं चाहिए तमिलाडू के हो सकते हैं कहीं के हो वो हैं दिल्ली के वो अब हमारे हमारे साथ हैं वो हमारे हैं उनकी बिल्कुल चिंता मत कीजिए तो एक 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 व्यक्ति को हम खयाल किसी को भी खाने की दिक्कत नहीं होने देंगे और सभी राज्यों के दिल्ली देश की राजधानी है और दिल्ली देश का दिल है और पूरे देश से लोग आ के यहां पे रहते हैं मैं देश के सभी अन्य राज्यों को उनके मुख्यमंत्रियों को उनके लोगों को या श्वासन देना चाहता हूं कि दिल्ली में जो भी रह रहा है उसको हम किसी कोशिश करेंगे कि उनको कम से कम तकलीफ हो मैं ये तो नहीं कहूंगा कि किसी को भी तकलीफ नहीं होगी ये समय बहुत कठिन समय है, सबको तकलीफें हो रही हैं, सब तकलीफों का सामना भी कर रहे हैं, लेकिन हम अपनी तरफ से सरकार की तरफ से कोशिश करेंगे कि सबको कम से कम तकलीफ हो, धन्यवाद.